Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज की इस वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो से पहले मैंने वेस्टर्न railway Mumbai और आपका नॉर्दर्न railway दिल्ली का पूरा एनालिसिस किया था। उन वीडियोस में मैंने आपको आरटीआई का रिप्लाई भी दिखाया था, जो ऑफिशियल आरटीआई लगाई जाती है, उसमें बताया गया है कि कितने स्टूडेंट ने यहाँ से फॉर्म अप्लाई किए हैं। पूरा एनालिसिस का वीडियो आपको मिल जाएगा मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में। अगर आप उन जोन से बिलोंग करते हैं तो वो वाले वीडियो भी आप देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Central Railway Mumbai की। एक सब्सक्राइबर ने मुझे आरटीआई का रिप्लाई भेजा है। सबसे पहले उन्हें मैं thank you बोलना चाहूँगा। आप में से भी अगर किसी के पास कोई आरटीआई रिप्लाई है तो आप मेरे साथ उसको शेयर कर सकते हैं टेलीग्राम पे। उसके बाद पूरा चीज़ों को एनालाइज करके मैं आपको डाटा के आधार पर जो है सेफ स्कोर और कट ऑफ का एनालिसिस करके दे दूंगा। यहाँ पर देखिए, मेरी कोशिश है कि मैं 99% एक्यूरेसी के साथ आपको सारी चीज़ें बताऊं, लेकिन फिर भी देखिए अंतर्यामी कोई भी नहीं होता है। जो डाटा मैं आपको दे रहा हूं या जो कट ऑफ मैं आपको बता रहा हूं, हो सकता है उससे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाए। मेरी कोशिश हमेशा है कि मैं आपको पूरा एग्जैक्ट तरीके से सारी चीज़ें दिखाऊँ। चलिए देखते हैं सबसे पहले Central Railway Mumbai में कितने फॉर्म भरे गए थे। 18/4/2022 को रिप्लाई आया है, आरटीआई का रिप्लाई। सेकंड पैराग्राफ में आ जाते हैं सीधा। यहाँ पर बताया गया टोटल सात लाख उनचास हज़ार चार सौ पैंतालीस form received for central railway, out of which सात लाख चौंतीस हज़ार दो सौ अस्सी आर एलिजिबल. यानी कि यहाँ पर जो एलिजिबल फॉर्म थे वो सात लाख चौंतीस हज़ार दो सौ अस्सी के करीब थे, बाकी यहाँ पर रिजेक्ट हो गए थे। तो मेन डाटा यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर देखिए सात लाख चौंतीस हज़ार के करीब आपके टोटल फॉर्म है Central Railway Mumbai में। अब चलिए इसके आधार पर हम देखते हैं कि क्या यहाँ पर सेफ स्कोर रह सकता है, पर सीट कंपटीशन कितना रह सकता है। पूरा एनालिसिस मैं आपको करके दिखा देता हूँ। साथ ही मैं आपको बता दूं, देखिए जो मेरा एनालिसिस है वो प्रीवियस ईयर के आधार पर है। साथ ही मैं यहाँ पर आपको पांच फैक्टर में ऐसे जरूर बताना चाहूँगा जिनके आधार पर कट ऑफ बनती है। सबसे पहले नंबर ऑफ वैकेंसी, उसके बाद कितने फॉर्म भरे गए हैं, उसके बाद जो आपका पर सीट कॉम्पिटिशन क्या निकल रहा है, और मेन यहाँ पर रहता है कि क्वालिटी ऑफ कैंडिडेट कैसे हैं। साथ में नॉर्मलाइजेशन का भी थोड़ा फैक्टर होता है। हालांकि इस बार जो है नॉर्मलाइजेशन को अवॉइड करने की बात कही जा रही है, लेकिन कहीं ना कहीं नॉर्मलाइजेशन group d में देखने को मिलेगा, क्योंकि एक ही शिफ्ट में किसी आरआरसी का एग्जाम कराना बिल्कुल इंपॉसिबल है। तो यहाँ पर चलिए मैं पूरा डाटा आपको दिखाता हूँ 2018 का मुंबई का। सबसे पहले डाटा देख लेते हैं। पिछली बार जो वैकेंसी थी वो छियालीस सौ पच्चीस थी, फॉर्म लगभग 16 लाख भरे गए थे। एग्जैक्ट डाटा नहीं है, ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन हमारे पास यही इन्फॉर्मेशन है। पर सीट कॉम्पिटिशन आ रहा था तीन सौ चौवन का, बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिशन यहाँ पर Central Railway में देखने को मिल रहा था। लेकिन क्योंकि आपको पता है कि कुछ स्टूडेंट सिर्फ शौक के लिए फॉर्म भरते हैं, तो लगभग पैंसठ परसेंट के करीब आपकी अटेंडेंस रही थी। उसके अकॉर्डिंग अगर एक्चुअल पर सीट कॉम्पिटिशन देखा जाए एग्जाम टाइम पर तो दो सौ दस का था, यानी कि एक सीट पे दो सौ दस कैंडिडेट्स की फाइट थी। तो यहाँ पर बहुत अच्छा कंपटीशन तब भी देखने को मिल रहा था। अब यहाँ पर आपका जो पीईटी का कट ऑफ रहा था वो ये है। आ, मैंने इसको जो है पूरा आ, एक कंप्लीट फिगर में ले लिया है। सिक्सटी सेवन पॉइंट समथिंग था, लेकिन मैंने कंप्लीट फिगर में लिया है। सिक्सटी सेवन यहाँ पर यूआर का कट ऑफ था पीईटी के लिए, जिसमें आपको पीईटी में बुलाया गया था। तीन गुना अभ्यर्थी यहाँ पर पीईटी के लिए बुलाए जाने हैं। एक सब्सक्राइबर कमेंट बॉक्स में लिख रहे थे कि दो गुना बुलाए जाएंगे, तो आप नोटिफिकेशन को एक बार ठीक से देखें, तीन गुना बुलाए जाएंगे पीईटी के लिए। उसके बाद डीवी के लिए जो है नंबर ऑफ वैकेंसी के इक्वल ही बुलाए जाएंगे। तो सिक्सटी सेवन यूआर का कट ऑफ था, सिक्सटी थ्री ओबीसी का था, एससी का फिफ्टी एट और एसटी का फिफ्टी टू। लेकिन इस वाले कट ऑफ पर सिलेक्शन नहीं होता है। मैं बार बार यही बात बोलता हूँ, सिलेक्शन होता है आपके डीवी वाले कट ऑफ पर, जो आपका पीईटी के बाद इंक्रीज होता है चार से पाँच नंबर, ठीक है।
अब यहाँ पर जो डीवी वाला कट ऑफ था वो 71 था यूआर के लिए, 69 था ओबीसी के लिए, 63 था एससी के लिए और एसटी के लिए 58 था, यानी कि इतने नंबर पर सिलेक्शन हुआ था स्टूडेंट का। अब देखिए आपको पता है पिछली बार जो नॉर्मलाइजेशन है वो बहुत अच्छा देखने को मिला था, 20 20 30 30 नंबर भी स्टूडेंट के बढ़े थे। तो मैंने यहाँ पर एक एवरेज लिया है कि मान लीजिए इन सभी में आपके जो है 10 नंबर का नॉर्मलाइजेशन हो रखा है, क्योंकि ये आपका नॉर्मलाइज स्कोर है, तो इनका रो स्कोर कितना रहा होगा, रो स्कोर रहा होगा यूआर में 61, उनका सिलेक्शन हो गया होगा 71 होकर, और ओबीसी में रहा होगा 59 और उसके बाद एससी में रहा होगा 53 और एसटी में रहा होगा 48, यानी कि ये वाला रो स्कोर जिसका आया होगा उसका सिलेक्शन जो है फाइनली group d में हो गया होगा। अब इसके आधार पर मैं आपको बताता हूं कि इस बार 2022 में कंपटीशन क्या रहने वाला है। अब ये रहा आपके सामने डाटा। वैकेंसी इस बार बढ़ी है, 9345 वैकेंसी है, पहले से लगभग डबल आप कह सकते हैं। फॉर्म यहाँ पर मैंने आपको दिखाया आरटीआई के अनुसार सात लाख उनचास हज़ार चार सौ पैंतालीस ही मैंने इसको ले लिया है, हालांकि सात लाख चौंतीस हज़ार के समथिंग एक्चुअल फॉर्म थे, ठीक है ना। यहाँ पर मैंने इसको सात लाख उनचास हज़ार के अकॉर्डिंग ले लिया है, थोड़ा सा पॉइंट्स में फर्क पड़ेगा, बाकी आप लोग इसको चाहे तो सात लाख चौंतीस हज़ार के अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग पर सीट कॉम्पिटिशन निकलता है एट्टी का। इस बार आपका जो अटेंडेंस है लगभग उम्मीद है कि पचास परसेंट के करीब ही रहेगा, क्योंकि ntpc में भी हमने देखा है और group d में भी लगभग पचास के अराउंड ही रहेगा, क्योंकि एग्जाम में हो चुका है बहुत ज़्यादा डिले, बहुत ज़्यादा स्टूडेंट जो मतलब भीड़ थी वो साइड हो चुकी है। ये पचास परसेंट सीरियस कैंडिडेट आप कह सकते हैं। तो यहाँ पर लगभग जो आपका पर सीट कंपटीशन निकलेगा वो चालीस का रहेगा। बहुत ही कम पर सीट कंपटीशन है, लेकिन सिर्फ पर सीट कंपटीशन के आधार पर ये मत सोचना कि आपका जो कट ऑफ है वो बहुत ही लो चला जाएगा। क्वालिटी ऑफ कैंडिडेट्स यहाँ पर मैटर करते हैं। जो पचास परसेंट स्टूडेंट पेपर देने जाएंगे इसमें से दस परसेंट स्टूडेंट या बीस परसेंट स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनकी बहुत अच्छी तैयारी होगी। अब डिपेंड करता है कि अगर उनके पास अच्छे क्वेश्चन आ जाए जो उन्होंने पढ़े हैं तो कट ऑफ हाई भी जा सकता है। तो सारी चीज़ें बैलेंस करने के बाद यहाँ पर मैंने एक आपके लिए सेफ स्कोर निकाला है। देखिए डीवी के लिए मैंने स्कोर निकाला है ये वाला, और रो स्कोर मैंने निकाला ये वाला। पीटी वाला स्कोर मैंने नहीं निकाला क्योंकि पीटी का कोई काम ही नहीं है, सिलेक्शन ही आपका इस वाले स्कोर पर होगा। तो देखिए पैंसठ से अड़सठ के बीच में जो आपका फाइनल है, अगर इतना बन जाता है यूआर कैटेगरी में तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। पैंसठ यहाँ पर मिनिमम है, अड़सठ यहाँ पर मैक्सिमम है, बीच में कहीं भी लाई कर सकता है, इसलिए यहाँ पर मैं आपको एग्जैक्ट फिगर नहीं दे रहा हूँ। यूआर में पैंसठ से अड़सठ है, ओबीसी में बासठ से छियासठ है, एससी में अट्ठावन से साठ है और एसटी में पचास से छप्पन है। इसके बीच में फाइनल स्कोर अगर आपका बन रहा है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अब रो स्कोर की अगर बात करें कि रो स्कोर कितना रहना चाहिए, तो देखिए साठ से चौंसठ के बीच में अगर आपका रो स्कोर बन रहा है तो आपका नॉर्मलाइज होकर जो है सिलेक्शन हो सकता है। ओबीसी की बात करूं तो अट्ठावन से बासठ के बीच में अगर आपका रो स्कोर बन रहा है तो सिलेक्शन डेफिनेटली हो सकता है। एससी की बात करूं तो बावन से छप्पन के बीच में यहां पर लाई करेगा। एसटी की बात करूं तो छियालीस से अड़तालीस के बीच में लाई करेगा। फिर से मैं आपको बता दूं, देखिए यहाँ पर मैं कोई अंतर्यामी नहीं हूं, प्रिडिक्शंस के आधार पर सारी चीज़ों को एनालाइज करने के आधार पर ही बता रहा हूं। इसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हो सकता है, लेकिन उसका भी मैं सॉल्यूशन आपको बताता हूं। आपको जो टारगेट रखना है वो ये वाला रखना है, ठीक है ना। ये रो स्कोर को आप भूल जाइए, तो सिर्फ मैं आपकी जानकारी के लिए आपको बता रहा हूँ, आपको टारगेट ये वाला रखना है। इतना टारगेट रख के चलोगे तब जाकर कहीं ये मार्क्स आएंगे, सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। बाकी बात करें अगर ईडब्ल्यूएस की, तो ईडब्ल्यूएस का ज़्यादा प्रिडिक्शन नहीं किया जा सकता है, लेकिन मेरा मानना है कि ओबीसी और एससी के बीच में कहीं ईडब्ल्यूएस लाई करेगा, क्योंकि ntpc में हमने देखा है कुछ जगह एससी से नीचे चला गया है, कुछ जगह एससी से ऊपर है, यानी कि ओबीसी और एससी के आसपास ही रहा है, तो ईडब्ल्यूएस वाले भी इसको मान सकते हैं, इनके बीच में कहीं ना कहीं अपना स्कोर। तो ये था मुंबई Central Railway का पूरा एनालिसिस। उम्मीद करता हूँ यहाँ से आपके बहुत सारे मिथ्स, बहुत सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे। वीडियो आपको पसंद आया है तो एक लाइक की उम्मीद करता हूँ। बाकी अगर आप में से किसी के पास कोई आरटीआई रिप्लाई, कोई इन्फॉर्मेशन है तो आप मेरे साथ टेलीग्राम में शेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही बना दूंगा।